नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं argentina की, जहां पर एक बहुत ही हिस्टोरिक मूवमेंट बताया जा रहा है क्योंकि वहां पर जो abortion है उसको लीगलाइज कर दिया गया है। जी हाँ, abortion को लीगलाइज किया गया, इसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन उसके पहले यहाँ पर एग्जैक्टली थोड़ी सी उसकी लोकेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा जूम आउट करेंगे और जाएंगे वेस्टर्न साइड, और यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपका South America, South America plus यहाँ पर ये जो आपके कुछ देश देखने को मिल रहे हैं, इन सभी को मिलाकर लैटिन अमेरिकन कंट्रीज इसको कहा जाता है। और ऊपर आपको पता ही है जैसा कि ये नॉर्थ अमेरिका है। तो साउथ अमेरिका में दोस्तों यहाँ पर एकदम सदर्न साइड में ये जो देश है ये आप देख सकते हो argentina, इसी की हम बात कर रहे हैं। बड़ा देश है, यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल टर्म्स में भी आप देख पाओगे कि काफी ज्यादा साइज का है। और यहां पर इसकी जो कैपिटल है दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये है आपका buenos aires. तो यहां पर आप देख पाओगे ये आपका कोस्टल सिटी है buenos aires, इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहां पर इसके ऊपर जो कंट्री है दोस्तों वो है आपका उरुग्वे, और यहां से ये जो रिवर आप देख रहे हो इसको उरुग्वे रिवर कहते हैं, जो कि आपका यहां पर आके गिरती है। तो buenos aires और यहां पर जो argentina है उन्होंने यहां पर अलाउ कर दिया है, लीगलाइज कर दिया है abortion को। और ये बताया जा रहा है कि इसका जो इंपैक्ट है वो आपके पूरा ये जो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हैं, जैसे कि यहां पर निकारागुआ हो गया, ग्वाटेमाला हो गया, कई सारे देशों में भी इसका असर आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप यहां पर न्यूज में देख पाओगे, Argentina's decades long fight to legalize abortion ends in victory. तो यहां पर इसके बारे में डिटेल से जानेंगे कि पूरा मामला है क्या। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ लाइव के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं दोस्तों, जब मैं कहता हूं abortion, abortion का मतलब क्या होता है, इसके वर्ड से ही आप समझ जाओगे। अबॉर्ट, अबॉर्ट करना मतलब किसी चीज को कैंसिल कर देना, डिले कर देना, मे बी उसका ये वर्ड हो सकता है। तो abortion जनरली बेसिकली बोला जाता है कि जो प्रेगनेंसी है उसको एक तरह से एंड कर देना, मतलब ऐसा कोई प्रोसीजर अपनाया जाए जिसके थ्रू यहां पर जो भी महिला प्रेग्नेंट है उसका प्रेगनेंसी को स्टॉप कर दिया जाए, इसी को abortion कहते हैं। अब ये कैसे स्टॉप किया जा सकता है, या तो मेडिसिन देकर या फिर सर्जरी के थ्रू यहां पर जो फीटस है महिला के पास उसको रिमूव कर दिया जाता है फ्रॉम the uterus. तो यही होता है दोस्तों abortion. तो यहां पर अब क्या हुआ है कि एक ग्राउंड ब्रेकिंग डिसीजन में जो argentina की कांग्रेस है, बेसिकली हमारे देश में आप इसको कांग्रेस पार्टी से वो मत कर लेना, वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। जैसे हमारे देश के अंदर पार्लियामेंट होता है वैसे ही argentina में इसको कांग्रेस कहते हैं, जैसे यूएस कांग्रेस हो गया, सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो argentina ने यहां पर यह कहा है, लीगलाइज करने का यह मतलब है कि कभी भी abortion नहीं किया जा सकता। बेसिकली जो भी महिला प्रेग्नेंट है अप टू फोर्टीन्थ वीक, मतलब फोर्टीन्थ हफ्ते तक जो भी महिला प्रेग्नेंट है वो यहां पर अपना जो abortion है उसको करा सकती है। और ये बताया जा रहा है कि इसका जो ओवरऑल इंपैक्ट है, जैसा मैंने आपको बताया, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज पर भी आएगा, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जैसे ही ये डिसीजन लिया गया, जैसे ही ये बिल आपका पास किया गया argentina की कांग्रेस से, तो कई सारे जो women हैं, एक्टिविस्ट हैं, जो सपोर्टर्स हैं इस बिल के, वो यहाँ पर स्ट्रीट पर आ गए और उन्होंने चेयर किया। कई लोग रोने लग गए क्योंकि बहुत लंबा स्ट्रगल चला है abortion को लेकर। क्योंकि आपको पता होना चाहिए पूरे विश्व भर में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा जो स्ट्रिक्ट था आपका abortion के मामले में वो argentina ही था। तो फाइनली यहां पर इसको लीगलाइज किया गया है। लेकिन इसके बहुत सारे क्रिटिक्स हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा। कई सारे ओपोनेंट्स हैं जो नहीं चाहते थे इसको लीगलाइज किया जाए और वो अपने आप में एक तरह से प्रोटेस्ट कर रहे थे कि इसको लीगलाइज नहीं करना चाहिए। लेकिन यहां पर ये जो बिल है इसका अर्थ क्या है? अभी तक अगर आप देखोगे दोस्तों argentina में क्या होता था कि बहुत रेयर केसेस में ही होता था कि यहां पर abortion अलाउ किया जाए। स्पेशली अगर सपोज किसी का रेप किया जाता है तो उस केस में यहां पर कोई महिला प्रेग्नेंट हो गई तो उसका abortion अलाउड था, या फिर जब कोई किसी महिला का बहुत ज्यादा सीरियस रिस्क हो जा रहा है हेल्थ को लेकर उस केस में शायद अलाउ किया जाता था, मतलब इतना लंबे स्तर पर भी अलाउ नहीं किया जाता था। लेकिन यहां पर जो एक्टिविस्ट हैं वो बहुत वर्षों से वो कोशिश कर रहे हैं कि 1921 से ये जो abortion का रूल लाया गया था कि इसको हम इलीगल कर देंगे, फाइनली जाकर उनका जो कैंपेन है वो सफल होता है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो दो साल पहले भी जो argentina की कांग्रेस है वहां पर यह बिल पास हो ही जा रहा था, लेकिन छोटे से मार्जिन से इसको डिफीट कर दिया गया था। और यहां पर आप देख सकते हो कि argentina की जो कांग्रेस है, नेशनल कांग्रेस इसको कहते हैं, इसके अंदर दो हाउसेस हैं। एक है आपका सेनेट जो अपर हाउस है और एक है आपका chamber of deputies lower house है। मतलब हमारे देश के अंदर ये लोकसभा हो जाएगा और ये जो अपर हाउस है राज्यसभा हो जाएगा। तो यहां पर क्या हुआ था कि बहुत ही छोटे मार्जिन से इसको डिफीट कर दिया गया था दो साल पहले, लेकिन अब वापस से इसको जो बिल है वो पास कर दिया गया है। इस बिल के अंदर एक और चीज है कि यहां पर जो women है उसको और ज्यादा स्वतंत्रता दी जा रही है, ग्रेटर ऑटोनॉमी दी जा रही है उसके बॉडी को लेकर। वो महिला की बॉडी है, वो जो चाहे उसके साथ करे। उसके अलावा यहां पर जो हेल्थ केयर का सिस्टम है वो और ज्यादा बेटर प्रोवाइड किया जाएगा प्रेग्नेंट women को, या फिर इवन कोई महिला है जिसका कोई बहुत ही यंग बच्चा है उनको यहां पर बेटर हेल्थ केयर सर्विसेज दिए जाएंगे। अब ये जो पूरा बिल है दोस्तों इतना ज्यादा लैंडमार्क क्यों है वो मैं आपको अब समझाता हूं। देखिए अभी तक क्या हो रहा था, बेसिकली यहां पर ज्यादातर जो महिला है, गर्ल्स हैं, अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती थी तो वो इलीगल तरीके से अनसेफ प्रोसीजर के थ्रू अपना abortion कराती थी। जैसे कि आपको पता होगा अगर ये इलीगल है लेकिन वो क्या करते थे, abortion कराना है तो वो गलत तरीके से यहां पर abortion किया जाता था डॉक्टर के साथ मिलकर। और यहां पर स्पेशली प्रॉब्लम किसको आती थी, जो सोशी सोशियो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज पीपल हैं, जिनके पास पैसा नहीं है। क्योंकि कोई चीज अगर आप इलीगल है और आप उस चीज को करना चाहते हो तो आपको बहुत ज्यादा पैसा पेमेंट करना होता है। इसकी वजह से क्या होता था, जो रिच पर्सन है वो तो अपना सेफ तरीके से abortion करा लेते थे, लेकिन जिनके पास पैसा नहीं है उनको यहां पर अनसेफ तरीके से किया जाता था, जिसकी वजह से यहां पर जो ह्यूमन राइट्स वॉच हैं उन्होंने यह बताया कि अनसेफ abortion की वजह से जो मातृ मृत्यु दर है, जिसको हम मैटरनल मोर्टालिटी रेट है, वो बहुत ज्यादा बढ़ गया था argentina के अंदर। तो आप ये समझ सकते हो कि अगेन यहां पर ये जो बिल है वो कितना ज्यादा फायदा करने वाला है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं तो argentina के अंदर सरकार तो है ही है, लेकिन जो कैथोलिक चर्च है उसका भी बहुत ज्यादा इमेंस पावर है और इन्फ्लुएंस है argentina के अंदर, और वो काफी लंबे समय से इसको अपोज कर रहे थे। अभी भी उनका अपोजिशन जारी है कि ये जो बिल है उसको पास नहीं करना चाहिए। मतलब कैथोलिक जो चर्च है, ऑर्थोडॉक्स विचारधारा के जो लोग हैं, उनका मानना है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, इसको लीगलाइज नहीं होना देना चाहिए। इसके अलावा इनफैक्ट मैं आपको ये बता दूं, पिछले सत्तर साल से जो कैथोलिक चर्च है वो ये कह रहा था कि इवन जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं उसका भी सेल अलाउ नहीं किया करना चाहिए, जो कॉन्डम्स होते हैं, इस तरह की चीजें जो आपका अलाउ नहीं करना चाहिए, काफी लंबे समय से वो कर रहे थे इसकी मांग, लेकिन ऐसा एक्सेप्ट नहीं किया गया। और इवन आपको मैं कई सारे केसेस बता सकता हूं जिसमें ये जो बिल है वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। उसमें से एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। दो हज़ार छह में क्या हुआ था, पच्चीस साल की महिला थी जो रेप सर्वाइवर थी, उसका रेप किया गया था, पच्चीस साल की महिला थी। अब वो क्या होता है, वो प्रेग्नेंट हो जाती है। उसके बाद उनके द्वारा यहां पर पिटीशन डाला गया कोर्ट के अंदर कि abortion अलाउ किया जाए इसके लिए, तो कोर्ट ने इस बात को समझा और abortion अलाउ कर दिया गया। लेकिन जो कैथोलिक जो आपका जो चर्च है, उन्होंने यहां पर जो उसके ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने उसके ऊपर इंजंक्शन लगवा दिया, मतलब कि ये अलाउ नहीं किया जाएगा, abortion उसका अलाउ नहीं किया जाएगा। लेकिन वापस से उस महिला और उसके परिवार के द्वारा यहां पर अपील की गई कोर्ट के अंदर, और फाइनली जाकर यहां पर यह जो अपील है वो कोर्ट के अंदर अलाउ हो गया और यहां पर उसका abortion किया गया। मतलब आप सोच सकते हो कितना बड़ा प्रोसीजर से गुजरना पड़ा है। भारत में ऐसा होता तो इतना लंबा चल जाता पूरा कोर्ट कचहरी का केस कि तब तक तो बच्चा भी हो जाता। आप सोच सकते हो मैं क्या कहना चाह रहा हूं। तो इसीलिए यहां पर यह जो abortion का बिल है दोस्तों वो बहुत ज्यादा लैंडमार्क बताया जा रहा है argentina के पर्सपेक्टिव से। अगर हम वोटिंग की बात करें तो जो सेनेट है, अपर हाउस है, वहां पर फाइनली ये बिल गया और अड़तीस सेनेटर्स ने यहां पर इसके फेवर में वोट किया और उनतीस अभी भी इसके अगेंस्ट थे, एक पर्सन एब्सेंट कर गया। और यहां पर जो प्रेसिडेंट हैं argentina के alberto fernandez, उन्होंने इवन कैंपेन के अंदर यह बोला था कि वो इस बिल को रीइंट्रोड्यूस करेंगे। दो हज़ार अठारह में ये बिल डिफीट हो गया था, लेकिन उन्होंने कैंपेन में प्रॉमिस किया था कि रीइंट्रोड्यूस करेंगे और उनका यह कहना था कि मैं एक कैथोलिक हूं, लेकिन उसके बावजूद भी सभी लोगों की जो मांग है, यहां पर ज्यादातर लोगों की मांग है कि इसको लीगलाइज किया जाए, ये मैं मांग को स्वीकार करता हूं और तभी जाकर ये जो लीगल, ये जो बिल है आपका दोस्तों पास हो गया है। अब आप बात आती है कि इसका लैटिन अमेरिकन कंट्रीज के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। ये जो पूरे देश हैं आपके, मैक्सिको भी इसको शामिल कर सकते हो दोस्तों, ये सभी आपके लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में एक तरह से आते हैं। तो यहां पर आप देखोगे दोस्तों तो अब जो एक्टिविस्ट हैं उनके द्वारा होप जताया जा रहा है कि इसका जो असर है बाकी देशों में भी देखने को मिलेगा और भी देश यहां पर इसको लीगलाइज कर सकते हैं। क्योंकि एट प्रेजेंट अगर आप देखिए कई सारे देश, निकारागुआ हो गया, एल सल्वाडोर हो गया, यहां आप देख सकते हो ये आपका निकारागुआ, ये वाला देश, इसके ऊपर ये छोटा सा देश है ये एल सल्वाडोर, यहां पर आप देख सकते हो डोमिनिकन रिपब्लिक, ठीक है। तो ये जो आपके देश हैं यहां पर अभी भी इलीगल है। इसके अलावा उरुग्वे, क्यूबा, गुयाना आप देख सकते हो, ये आपका नीचे उरुग्वे, यहां पर गुयाना हो गया, ठीक है। तो ये जो ये जो देश है दोस्तों यहाँ पर अभी भी इलीगल है। बहुत ही रिक्वेस्ट के चलते यहाँ पर अगर कोई विमेन रिक्वेस्ट करती है तो abortion अलाउ किया जाता है स्पेसिफिक केसेस में, और यहाँ पर इलीगल तरीके से कोई करता है तो पनिशमेंट मिलती है, जेल भी भेज दिया जाता है गर्ल को, women को। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि ये लीगलाइज तो किया गया है argentina के अंदर, लेकिन जो पूरा प्रोसेस है वो उतना अभी भी स्ट्रगल भरा हो सकता है। तो जैसा मैंने आपको बताया था ऑलरेडी, जो कैथोलिक चर्चेस वगैरह हैं वो अभी भी यहाँ पर इसके खिलाफ हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है। तो यहाँ पर इतना स्मूथ प्रोसेस नहीं होने वाला है, क्योंकि आप समाज के अंदर कोई चेंज लाना चाहते हो तो सिर्फ लॉ के थ्रू आप नहीं ला सकते हो। हमारे देश में भी जैसे कि रेप सर्वाइवर्स हो गए, रेप के केसेस हो गए, इस तरह की चीजें, कानून तो है हमारे देश में, लेकिन क्या चीजें स्टॉप हो जाती हैं। ओवरऑल जो चेंजेस हैं, माइंडसेट है हमारे समाज के अंदर, उसको बदलने की आवश्यकता है, तभी जाकर ये सारी चीजें हो पाएंगी। इनफैक्ट अगर आप ब्राजील में देखो, ब्राजील में भी ये इलीगल है। जो जैर बोल्सोनारो हैं उन्होंने तो यहां पर यह भी बोला है कि अगर कोई भी बिल लाया जाएगा प्रो abortion bill, तो मैं उसको रिजेक्ट कर दूंगा, वीटो कर दूंगा। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी दिक्कत है वहां पर पूरे लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में। बट I hope कि ये जो पूरा वीडियो था आपको यहां पर काफी कुछ इसके बारे में जानने को मिला होगा। जाने से पहले, क्योंकि हम abortion की बात कर रहे हैं, लेकिन क्या आपको पता है भारत के अंदर क्या रूल है abortion का? तो यहां पर इससे रिलेटेड चार स्टेटमेंट मैंने लिखे हैं, बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर और एक्सप्लेनेशन ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.